दोस्तों, ऑन पॉपुलर डिमांड आज मैं आपके लिए लेके आया हूं VU Premium 2023 55 inch 4K Ultra HD TV। आज की इस वीडियो में करेंगे इस टीवी की अनबॉक्सिंग, इसकी पिक्चर क्वालिटी मैं आपको दिखाऊंगा, इसका ऑडियो मैं आपको सुनाऊंगा, इसका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस कैसा है ये आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही साथ क्या अच्छा है इस टीवी में, क्या बुरा है और क्या आपको व्यू की VU Premium 2023 TV लेनी चाहिए या नहीं, ये भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने के पहले एक इंपॉर्टेंट मैसेज, ये वीडियो और ये चैनल दूसरे चैनल्स जैसे स्पॉन्सर्ड और मोनेटाइज नहीं है। इस वीडियो पे तो आपको एड्स भी देखने को नहीं मिलेगी। ये चैनल चलता है सिर्फ आपके प्यार के वजह से। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं आपका कुछ एक्स्ट्रा नहीं जाता, इस चैनल की थोड़ी बहुत मदद हो जाती है। इसी के साथ दोस्तों, मैं हूं मनु, आपका shoppingbandhu. लगे हाथ शुरू करते हैं। टीवी को अनबॉक्स करने के बाद आपको बॉक्स में टीवी के अलावा glossy black table top stand, wall mount kit, voice enable Bluetooth remote, batteries और कुछ लिटरेचर देखने मिल जाता है। इस लिटरेचर में आपको यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड दिख जाएगा। व्यू की इस टीवी के डिज़ाइन आपको काफ़ी यूनिक लगेगी। यहाँ पे बॉटम राइट में आपको व्यू की ब्रांडिंग देखने को मिलती है जो काफ़ी सुंदर लगता है और साथ ही साथ इस टीवी के ओवरऑल लुक्स को एनहांस करता है। साथ ही साथ बेजल्स काफ़ी नैरो हैं। बैक की बात करें तो काफ़ी क्लीन लुक दिया हुआ है और यहाँ पे साइड में आपको सारे पोर्ट्स देखने मिल जाते हैं। चलिए देख लेते हैं इस टीवी के स्पेसिफिकेशंस को। यहाँ पे आपको 4K ultra HD display देखने मिलता है, आईपीएस पैनल आ जाता है इस टीवी में, स्टैंडर्ड Refresh Rate 60 hertz का है, डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग आती है यहाँ पे। साथ ही साथ 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको इस टीवी में देखने मिल जाएगी। HDR10 और HLG का सपोर्ट दिया हुआ है। गेमिंग के लिए ऑटो लो लेटेंसी मोड आपको देखने मिल जाता है। 50 वॉट का ऑडियो आउटपुट है 2.2 चैनल सपोर्ट के साथ, यानी कि दो स्पीकर और दो ट्वीटर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एनहांस आर्क का सपोर्ट दिया हुआ है जिससे आप इस टीवी को बढ़िया होम थिएटर और साउंड बार से अटैच कर पाएंगे। साथ ही साथ गूगल ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है, Bluetooth 5.0 का सपोर्ट है, तीन HDMI और दो USB आपको इस टीवी में देखने मिल जाएंगे। दोस्तों, अभी आपके सामने एक 4K video play हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं कलर्स काफी रिच देखने को मिल रहे हैं, साथ ही साथ टीवी की शार्पनेस और कॉन्ट्रास्ट भी काफी बढ़िया है। ये टीवी 400 निट्स की ब्राइटनेस को सपोर्ट करती है, तो यहाँ पे आपको ब्राइटनेस लेवल्स भी काफी बढ़िया देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ एक बार हम HDR content भी देख लेते हैं जिससे आपको इस टीवी के ओवरऑल परफॉर्मेंस का अंदाजा मिल जाएगा।
तो अभी आपके सामने एचडीआर कंटेंट प्ले हो रहा है और जैसे कि आप देख सकते हैं ब्लैक्स काफ़ी डार्क नज़र आ रहे हैं, कॉन्ट्रास्ट काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ एक एक कलर आप देख सकते हैं काफ़ी उभर के नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे आपको एचडीआर कंटेंट काफ़ी बढ़िया देखने को मिलने वाला है और ये क्लिप से आपको इस टीवी की शार्पनेस का भी अंदाज़ा हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं एक एक चीज़ आपको काफ़ी क्लियर नज़र आ रही है। कोई भी टीवी की अपस्केलिंग का अंदाज़ा आप स्टैंडर्ड डेफिनेशन कंटेंट देख के लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक एचडी चैनल प्ले किया हुआ है, कैमरा को 8 फीट के डिस्टेंस पे रखा हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टैंडर्ड डेफिनेशन कंटेंट काफ़ी डिसेंट आपको नज़र आ रहा है। जितना दूर बैठ के आप एचडी कंटेंट देखेंगे उतना ज़्यादा क्लियर आपको नज़र आने वाला है। वैसे 8 फीट के डिस्टेंस पे भी मुझे यहाँ पे क्लैरिटी काफ़ी डिसेंट लगी है। स्टैंडर्ड डेफिनेशन कंटेंट अगर आप देखने वाले हैं तब भी मुझे लगता है ये टीवी बढ़िया काम करने वाली है। यहाँ पे आपको अपस्केलिंग काफ़ी बढ़िया नज़र आ रही है। VU Premium TV में ऑफिशियली MEMC का सपोर्ट नहीं है, लेकिन आप इस क्लिप से अंदाज़ा लगा सकते हैं इस टीवी की मोशन हैंडलिंग का। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया तरीके से ये टीवी मोशन को हैंडल कर रही है। अगर आप स्पोर्ट्स के शौकीन हैं, क्रिकेट देखते हैं, फुटबॉल देखते हैं, तब भी ये टीवी आपको निराश नहीं करने वाली है। ये टीवी की मोशन हैंडलिंग मुझे तो काफ़ी बढ़िया लगी है। VU Premium TV में आपको आईपीएस पैनल मिलता है और आईपीएस पैनल की सबसे खास बात होती है उसके व्यूइंग एंगल्स। यहाँ पे मैंने कैमरा को एक एंगल पे रखा हुआ है और जैसे कि आप देख सकते हैं टीवी के जो कलर्स हैं वो काफ़ी वाइब्रेंट नज़र आ रहे हैं। अगर आप एंगल से बैठ के इस टीवी को देखने वाले हैं तब भी आपको यहाँ पे बहुत बढ़िया पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलने वाली है। तो अगर आप लिविंग रूम के लिए इस टीवी को ले रहे हैं और आपका लिविंग रूम वाइड है तब भी मैं रेकमेंड करूंगा कि आप डेफिनेटली इसके साथ जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग एंगल से अगर आप बैठ के देखेंगे तब भी आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया ही होने वाला है। इस टीवी में आपको 50 वॉट का ऑडियो आउटपुट सुनने मिल जाता है। दो स्पीकर्स हैं, दो ट्वीटर्स हैं और डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट दिया हुआ है। चलिए कुछ ऑडियो क्लिप सुन लेते हैं। पहले कुछ म्यूजिक सुनेंगे, उसके बाद एक इंटरव्यू सुनेंगे जिससे आपको इस टीवी के वॉइस क्लैरिटी का अंदाजा हो जाएगा।
I invented the flamethrower. The, <laughs> this was an off-the-cuff thing, and um, so we have, I have sort of like it's sort of a sort of a hobby company called The Boring Company, uh, which started out as a joke, uh, and we decided to make it real, um, and and dig a tunnel under LA, and then dig. Then people, other people asked us to dig tunnels, and so we said yes in a few cases. Um, and, and then and then we have a merchandise section that only has one piece of merchandise at a time. And we started off with a cap, and there was only one thing on it was just boringcompany.com slash cap.
VU की इस टीवी में आपको गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम देखने मिलता है जो बहुत ही स्मूथ चलता है, बहुत ही बढ़िया तरीके से इंटीग्रेटेड है। यहाँ पे यहाँ पे आपको हैंगिंग इश्यूज या लैगिंग इश्यूज बिल्कुल भी फेस नहीं करने पड़ेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं, ढेर सारे पिक्चर मोड्स हैं, ढेर सारे साउंड मोड्स हैं। इन सारे मोड्स को आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। साथ ही साथ इस टीवी में आपको दो जीबी का रैम और सोलह जीबी स्टोरेज देखने को मिल जाता है। इस टीवी में आपको ढेर सारे Connectivity ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं, Bluetooth 5.0 का सपोर्ट है, साथ ही साथ डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं एंड ओवरऑल सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको लाजवाब देखने को मिलने वाला है। VU की इस टीवी के साथ आपको छोटा सा लेकिन काफी डिटेल्ड रिमोट देखने को मिल जाता है। ये वॉइस एनेबल्ड ब्लूटूथ रिमोट है। यहाँ पे आपको ढेर सारे डेडिकेटेड बटन्स भी देखने को मिल रहे हैं और साथ ही साथ आपको कई और बटन्स देखने को मिलते हैं जिससे आप इस टीवी को और भी बढ़िया तरीके से यूज कर पाएंगे। इस रिमोट में आपको पीछे बढ़िया तरीके का ग्रिप भी दिया हुआ है, तो ये आपके हाथ से नहीं छूटने वाला है। तो यहाँ पे आपको बहुत ही फंक्शनल और बहुत ही बढ़िया टाइप का रिमोट देखने मिल रहा है। दोस्तों अभी तक आपको इस टीवी का कुछ ना कुछ तो आइडिया आ ही गया होगा। अब बात कर लेते हैं मेरे ओवरऑल एक्सपीरियंस के बारे में। क्या अच्छा लगा मुझे इस टीवी में, क्या बुरा लगा है और क्या आपको VU की ये टीवी लेनी चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले बात करेंगे इस टीवी के प्रोज के बारे में, यानी कि क्या अच्छा है इस टीवी में। दोस्तों हर टीवी में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है उसकी पिक्चर क्वालिटी। इस टीवी में आपको काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले मिल रहा है, 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस है, आईपीएस पैनल है, डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग है। यहाँ पे आप लो लाइट या ब्राइट लाइट दोनों में आपको एक्सपीरियंस काफी बढ़िया देखने को मिलने वाला है। कलर्स की वाइब्रेंसी भी काफी बढ़िया है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको व्यूइंग एंगल्स भी लाजवाब देखने को मिल जाते हैं।
इस टीवी की जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक सी है। मीडियम साइज़ के बेजल्स देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे नीचे जो आपको व्यू की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, जो ये लोगो देखने को मिलता है, वो इस टीवी को एकदम प्रीमियम लुक दे देता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मिल रहा है गूगल टीवी का, वो तो लाजवाब ही है। यहाँ पे Connectivity ऑप्शंस भी काफ़ी बढ़िया है, आपको कभी भी सिग्नल ड्रॉप फेस करने को नहीं होने वाला है और साथ ही साथ यहाँ पे हैंगिंग या लैग इश्यूज भी आपको नहीं देखने को मिलने वाले हैं। ओवरऑल सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस इस टीवी का मैं थम्स अप दे दूंगा। अब बात कर लेते हैं मुझे क्या अच्छा नहीं लगा है। सबसे पहला पॉइंट, अगर आप बढ़िया ऑडियो का सोच रहे हैं तो वो आपको इस टीवी में एक्सपीरियंस नहीं होगा। इस टीवी की लाउडनेस काफ़ी बढ़िया है, लेकिन 40-45% से ऊपर अगर आप ऑडियो को बढ़ाते हैं, लाउडनेस को बढ़ाते हैं, तो वहाँ पे आपका एक्सपीरियंस इतना अच्छा नहीं आता है। तो अगर आपका कमरा डेढ़ सौ पौने दो सौ स्क्वायर फीट तक का है तो आपको उतना बढ़ाने की ज़रूरत नहीं होगी, तो आपका एक्सपीरियंस अच्छा होगा। नहीं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक एक्सटर्नल साउंड बार या होम थिएटर लेके इस टीवी के साथ कनेक्ट करें। दूसरा पॉइंट दोस्तों, यहाँ पे अगर आप इसे टेबल टॉप टेबल के ऊपर रखेंगे तो जो ये टेबल टॉप स्टैंड है ये एकदम ही फ्लिम्जी है, प्लास्टिक के, लो क्वालिटी के है, तो वो भी आपको अच्छे नहीं लगेंगे। लेकिन मुझे लगता है 55 इंच की टीवी शायद आप टेबल पे बिल्कुल नहीं रखेंगे, आप इसे वॉल माउंट ही करेंगे। तो ये एक माइनर सा इशू है, लेकिन ऑडियो वाइज अगर मैं बात करूं तो मैं इतना इंप्रेस नहीं हुआ हूं। दोस्तों अब सवाल उठता है क्या आपको व्यू की ये टीवी लेनी चाहिए या नहीं। दोस्तों अगर मैं इसके प्राइस पॉइंट के बारे में बात करूं तो इस प्राइस पॉइंट पे मार्केट में ऐसी और कोई टीवी नहीं है जो इससे बेटर पिक्चर क्वालिटी आपको देने वाली है। जो इसके तीन प्लस पॉइंट्स हैं वो बहुत ही बढ़िया है, यानी कि better picture quality, better software experience and better design. तो ये तीनों अगर मैं देख लूँ तो ये एक कंप्लीट पैकेज बन जाता है, स्पेशली इस प्राइस पॉइंट पे। और अगेन आपके घर पे अगर सॉफ्ट साउंड बार या फिर होम थिएटर है तो आपको ऑडियो भी इतना मैटर नहीं करेगा। वैसे अगर आप इसे फुल लाउड नहीं प्ले करने वाले हैं तो आपको वो भी इशू नहीं आएगा। 40-50% पे अगर आप इसे प्ले करेंगे, 50% ऑडियो लाउडनेस रखेंगे तो आपको ऑडियो का इशू नहीं होगा। उससे ज़्यादा बढ़ाएंगे तो आपका एक्सपीरियंस थोड़ा सा ख़राब हो सकता है। तो ये जो चीज़ें थी, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, मुझे लगा मैं आपको डेफिनेटली बता दूं। अगर आप इस टीवी को लेने का सोच रहे हैं, जो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, और जो लोग नए हैं वो नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाकर अपने बंधु के साथ जुड़ जाइए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, स्टे हेल्दी, स्टे मोटिवेटेड। जय हिंद।